Alright, so JS interview series को कंटिन्यू करते हुए बेसिकली आज डे 25 के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं what is closure in JavaScript. Closure क्या होता है, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट यूनिक क्वेश्चन है। इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग देखें तो डेफिनेटली जेएस इंटरव्यू के अंदर पूछा ही जाता है, तो आपको एक क्लियर आइडिया होना चाहिए कि क्या होता है closure. मैं सबसे पहले एक नई फाइल क्रिएट करूंगा day twenty five dot J S नाम से। मैं यहाँ पे लिखूंगा day twenty five dot J S, perfect, आप लोग देख सकते हो। अब इसके अंदर थोड़ा प्रैक्टिकल करने से पहले हम लोग करते क्या है, एक मैंने पेज ओपन कर रखा है, इस पेज का मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से आप लोग इस चीज़ को एक्सेस कर लीजिएगा। इन्होंने ब-, बहुत ही अच्छे से यहाँ पे डिफाइन कर रखा है कि closure क्या होता है। Uh, closure means that an inner function always has access to the var and parameters of, uh, its outer function even after the outer function has returned. ठीक है, you have learned that we can create nested function in JavaScript. Inner function can access variables and parameters of an outer function. अब यार इसका मतलब क्या है, इसको हम लोग देखो साथ साथ लेके चलते हैं, मैं आपको बताता हूँ। देखो इसका मतलब बड़ा ही सिंपल होता है कि एक ऐसा फंक्शन जो हम लोग एक दूसरे फंक्शन के अंदर डिफाइन करते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं नेस्टेड फंक्शन। इन्होंने बता रखा है we can create nested function in JavaScript. ठीक है, तो देखो closure का मतलब क्या होता है, एक इनर फंक्शन है और एक आउटर फंक्शन है। आउटर फंक्शन के वेरिएबल और पैरामीटर को जो एक्सेस कर पाए इनर फंक्शन, इसको हम लोग closure के अंदर डाल देंगे। तो अब इसको किस तरीके से कर सकते हैं इसके बारे में बात करते हैं, डेफिनेशन के मुताबिक हम लोग चलते हैं। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे वी एस कोड पे चलता हूँ। आप लोग देखो day twenty five dot J S में यहाँ पे सबसे पहले एक आउटर फंक्शन क्रिएट करूँगा। ठीक है, मैं लिखूँगा const outer, okay, outer function equals to, um, okay, इस तरीके से, परफेक्ट। तो मैंने एक आउटर फंक्शन यहाँ पे क्रिएट किया, इसके अंदर मैं कुछ पैरामीटर भी सेट कर देता हूँ ए इस तरीके से, और मैं यहाँ पे एक वेरिएबल भी डिफाइन कर लेता हूँ। मैं लिख देता हूँ let x equals to ten इस तरीके से। ठीक है, तो एक्स की वैल्यू मैंने टेन डाल दी और यहाँ पे मैंने एक पैरामीटर ए भी सेट किया है। मैं यहाँ पे इसी के साथ साथ करूँगा क्या, एक इनर फंक्शन भी क्रिएट करूँगा। मैं लिखूँगा const inner function equals to, ठीक है, फैट एरो फंक्शन। ठीक है, और अब मैं करूँगा क्या, इसके अंदर कंसोल डॉट लॉग करवाऊँगा इस एक्स को। एक्स की वैल्यू जो मैंने, अम, इस आउटर फंक्शन के अंदर पास की है, मतलब इनर फंक्शन का स्कोप तो यहाँ तक है, तो यहाँ पे मैं करूँगा क्या, मैं लिखूँगा console dot log x perfect, यही मैं करूँगा। और अभी के लिए मैं क्या करूँगा, इस आउटर फंक्शन को मैं यहाँ पे इस तरीके से कॉल कर दूंगा। ठीक है, परफेक्ट, यही करना है। मैं लिखूँगा सब कुछ क्लीन तो वैसे ऑलरेडी है ही। इस वाली फाइल को रन करने के लिए मुझे नोड एंड इस वाली फाइल का नाम लिखना पड़ेगा। तो मैं लिखूँगा node day twenty five dot J S, perfect. तो आप लोग देख सकते हो अभी मेरे सामने कोई आउटपुट नहीं आ रहा है और इसका रीज़न क्या है, इसका रीज़न ये है आपने आउटर फंक्शन को कॉल किया बट आपने इनर फंक्शन को कॉल नहीं किया। तो आप लोग क्या करो, आप लोग लिखो इनर फंक्शन भैया आपको भी हम लोग कॉल करना चाहेंगे इस तरीके से, इसके बाहर हम लोग इस चीज़ को कॉल कर सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग इस फाइल को रन करते हैं तो ये देखो मेरे सामने टेन आउटपुट आ रहा है। अगर मैं आउटर फंक्शन के अंदर कोई वैल्यू सेट करूँ, सपोज that मैंने यहाँ पे सेट किया फाइव, ठीक है, और ये जो फाइव है पुट हो चुका है इस ए के अंदर, तो हम लोग इस एक्स प्लस ए करवा सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। मतलब एक्स की वैल्यू टेन थी और ए की वैल्यू यहाँ पे फाइव है, तो फाइव और टेन यहाँ पे प्लस में कर रहा हूँ तो फिफ्टीन इसका आउटपुट आना चाहिए। तो मैं इस तरीके से एंटर मारूंगा तो देखो यहाँ पे इसका आउटपुट आ रहा है फिफ्टीन आ रहा है। अभी फिफ्टीन आ रहा है ना, इसका मतलब ये है कि इसके आउटर फंक्शन के जो वेरिएबल है, इसके जो पैरामीटर है, इसको एक्सेस कर पा रहा है मेरा इनर फंक्शन। यहाँ पे हम लोग इसको closure का एक एग्जांपल मान सकते हैं। इसको हम लोग यहाँ पे लेक्सिकल एनवायरनमेंट भी बोल सकते हैं। लेक्सिकल कोई पूछे कि यार आपको लेक्सिकल एनवायरनमेंट का आपको एग्जांपल बताओ, तो ये आप लोग इस चीज़ को बता सकते हो, ठीक है। ये भी एक बेसिक सा एग्जांपल है यहाँ पे। अब मैं आपको बताता हूँ क्या मैं इस एक्स प्लस ए को, मतलब यहाँ पे इस इनर फंक्शन के अंदर मैं कोई एक वेरिएबल डिफाइन करूँ, ठीक है, और उसको मैं क्या एक्सेस करना चाहूँ आउटर फंक्शन के अंदर, मतलब इसके बाहर, तो क्या मैं इस चीज़ को यूज़ कर सकता हूँ क्या? तो let's see, देखते हैं। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ वेरिएबल बी इक्वल्स टू, और यहाँ पे मैं चलो स्ट्रिंग सेट कर देता हूँ मैं EXCELLENT CodeWithAJ, हमारे चैनल का नाम हम लोगों ने यहाँ पे सेट किया और परफेक्ट। अब मैं करूँगा क्या, सेव करूँगा, ठीक है, और इस वेरिएबल बी को मैं क्या करूँगा, इस आउटर फंक्शन के अंदर यूज़ करने का ट्राई करूँगा। तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग कर, ओके कंसोल डॉट लॉग करना था, हाँ, इसके अंदर मैं बी सेट कर देता हूँ, ठीक है। तो क्या इस बी को मैं एक्सेस कर सकता हूँ क्या इस आउटर फंक्शन के अंदर? क्या मैं इस इनर फंक्शन के, इनर फंक्शन का ये जो बी है इसको मैं क्या एक्सेस कर सकता हूँ? सेव करेंगे और फाइल को रन करेंगे, एंटर मारेंगे तो देखो यार आप लोग देखो यहाँ पे मेरे सामने आ रहा है कि बी इज़ नॉट डिफाइंड, या देखो बी इज़ नॉट डिफाइंड आ रहा है, मतलब हम लोग ऐसा नहीं कर सकते। तो एक सिंपल सा यही एग्जांपल है closure का। आई होप आपको closure के बारे में सारा क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो, हो गया होगा। और अगर आपको कोई थोड़ा और जानना है इसके बारे में तो और भी इन्होंने एग्जाम्पल बताए हैं काफ़ी अच्छे अच्छे, आप लोग यहाँ से इस चीज़ को भी पढ़ सकते हो। ये सारे बेसिक बेसिक एग्जाम्पल हैं। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से आप लोग इसको चेकआउट कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो यार अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you guys so much, take care, bye bye.